राम राम दोस्तों, आज हम बात करेंगे हरियाणा के आने वाले सीईटी एग्ज़ाम की, जिसमें लगभग 30 क्वेश्चन हरियाणा के आने वाले हैं। तो आज हमारा ऐसा टॉपिक रहेगा जो कहीं ना कहीं आपको दो या तीन क्वेश्चन जरूर देगा। तो आज हमारा टॉपिक रहेगा थर्मल पावर प्लांट। आपने थर्मल पावर प्लांट की क्लास तो काफ़ी देखी होंगी, लेकिन मैं यकीन से कह सकता हूँ जितना डाटा इस वीडियो में आपको मिलेगा शायद ही कहीं और मिलेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। तो चलिए वीडियो को इसी के साथ करते हैं स्टार्ट। तो जैसे आपने पता हरियाणा में जो बिजली लाने का श्रेय है वो किसको जाता है, चौधरी बंसीलाल जी को। तो शुरू में हम उसके बारे में एक दो बात पढ़ते हैं। तो देखिए, हरियाणा में बिजली को लाने वाले चौधरी बंसीलाल जी हैं, जिनका सपना था कि वो 1970 तक संपूर्ण हरियाणा में क्या ला देंगे, बिजली ला देंगे। संपूर्ण हरियाणा में कब ला देंगे, 1970। लेकिन उनका यह जो सपना, अगर आप कोई सपना लेते हो तो उस पर अगर आपको खरा उतरना है तो मेहनत करनी पड़ेगी। तो इन्होंने मेहनत की, तो वो जो सपना जो उन्होंने टारगेट रखा था उससे पहले यानी कि 29 मई 1970 में यह सपना उनका पूरा हो गया। ठीक है, आगे है बंसीलाल जी को आधुनिक हरियाणा का जन्म जन्मदाता भी माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि उनको इसीलिए माना जाता है कि वो बिजली लेके आए थे। ठीक है, और इनको हरियाणा का लौह पुरुष भी कहा जाता है। हरियाणा का क्या कहा जाता है, लौह पुरुष। और भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को। किसको कहा जाता है, सरदार वल्लभ भाई जी, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को। ठीक है, तो इन्होंने सपना देखा भाई हम क्या लेके आएंगे, बिजली, बिजली लेके आएंगे। तो इन्होंने जो सपना है उसको, उस पर खरा उतरने के लिए 3 मई उन्नीस सौ सतासठ को हरियाणा राज्य विद्युत बोर्ड की स्थापना कर दी। ठीक है, ये डेट आगे याद रखना, तो ये डेट भी काफ़ी पूछी जाएंगी। 3 मई उन्नीस सौ सतासठ को हरियाणा राज्य विद्युत बोर्ड की स्थापना कर दी। फिर क्या हुआ, शुरू शुरू में अगर कोई भी बिजनेस स्टार्ट करते हो आप, उसमें आपको मुनाफा बहुत कम मिलता है। ऐसा ही हरियाणा सरकार यानी हरियाणा बिजली बोर्ड के साथ हुआ। इन्होंने सन उन्नीस सौ छियासी सतासी में, सन उन्नीस सौ छियासी सतासी में क्या हो गया, घाटा हो गया, इनको घाटा हो गया। फिर क्या हुआ, इन्होंने एक संगठन बनाया, ठीक है ना, एक संगठन बनाया। कब बनाया, 17 मार्च उन्नीस सौ सतानवे। उसका क्या नाम है, H P G C L. क्या नाम है, H P G C L, Haryana power generation corporation. ये भी आपसे पूछ सकता है, हरियाणा पावर जनरेशन कॉरपोरेशन जो लिमिटेड है उसकी स्थापना कब हुई थी, 17 मार्च उन्नीस सौ सतानवे को इसकी स्थापना कर दी। अब इसके बारे में भी एक दो पॉइंट पढ़ते हैं। इसके बारे में क्या क्या पॉइंट आएंगे।
वो पूछ सकता भी इसका मुख्यालय कहाँ पे है, ठीक है ना, क्या पूछ सकता आपसे, तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है, पंचकुला में। इसका चेयरमैन आपसे पूछ ले, इसका चेयरमैन कौन है, त्रिलोक चंद गुप्ता। इसका कौन है, त्रिलोक चंद गुप्ता इसका चेयरमैन है। अच्छा, इसको बना दिया गया, इसको बनाने के बाद यहाँ पर दो काम सौंपे गए, यानी कि दो मेंबर बनाए गए एक किस्म के। एक तो अब यहाँ पर देखो ये विभाग है, ये क्या है, सन चौदह सॉरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में नहीं, चौदह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे में दो विभाग बनाए, डिपार्टमेंट बना दिए, आगे वो भाग आएंगे, ये विभाग है, यानी कि एक किस्म के दो आदमी खड़े कर दिए, तो उनको काम सौंप दिया गया। जो पहला विभाग है जिसको बोलेंगे हरियाणा बिजली उत्पादन निगम लिमिटेड, और दूसरा है हरियाणा बिजली वितरण और प्रसारण। अब इनका काम क्या है, जो पहले वाला है इसका काम क्या है भाई, तू सिर्फ बिजली बिजली बनाएगा, बिजली बनाएगा, जो थर्मल पावर प्लांट है उसका जो खर्चा वगैरह है सारा कुछ, जो को, कोयला वगैरह मंगाना है वो सारा काम तेरा होगा, ठीक है, यानी एक किस्म का ठेका दे दिया भाई तेरे को तो सिर्फ बिजली बिजली बनानी है। दूसरा जो डिपार्टमेंट है इसका काम क्या है, वो बिजली जो बनी बनाई है उसको कहाँ कहाँ पर सप्लाई करनी है, किसको दे के आनी है, और जो बिल वगैरह बनेगा, बिल बांटना है, बिल देना है, कितना बना, वो सारा किसका काम होगा, हरियाणा बिजली वितरण और प्रसारण का। यानी कि इसका जो पहले वाले का इसका काम क्या होगा, बिजली बना के इस दूसरे मेंबर को दे देना। इन दोनों का डिपार्टमेंट ये था, यानी काम ये था। अब अगले साल यानी कि सन उन्नीस सौ निन्यानवे में, उन्नीस सौ निन्यानवे में क्या कर दिया, दो भागों में बांट दी। जो बिजली बोर्ड है वो दो भागों में बांट दिया गया। दो भाग, एक तो है U H B V N और एक D H B V N. जो यू एच बी एन है उसको बोलेंगे उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम। इसका हेडक्वार्टर अगर आपसे पूछ ले वो कहाँ पर होगा, पंचकुला। और जो डी एच बी एन है यानी दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, हिसार। अब यहाँ पर क्वेश्चन जो है जैसे आपको उलझा सकती है वो क्या कि डी एच बी एन का आपसे पूछ सकते हैं दक्षिण का, तो दक्षिण में आपको ऑप्शन दे देगा जैसे रेवाड़ी, गुड़गांव या महेंद्रगढ़, क्योंकि दक्षिण में वही पड़ते हैं, ठीक है। तो इसका वो आंसर ना हो कि क्या होंगे, हिसार। अब आगे देखो भाई, आगे है अब जो हरियाणा में पावर प्लांट है कुछ कोयले पर है, कुछ जल पर आधारित है, कुछ पवन पर आधारित है, कुछ पराली पर आधारित है, तो ये सारे अलग-अलग है। तो स्टार्टिंग में हम करेंगे जो ताप पर आधारित होंगे, ठीक है ना, जो ताप पर आधारित मतलब या आप बोल सकते हो जो कोयले पर आधारित थर्मल पावर प्लांट है, तो उनमें पहला किसका नाम आता है, इंदिरा गांधी, क्योंकि गांधी के नाम पर हरियाणा में तीन थर्मल पावर प्लांट है। तो हम इनको एक एक जिक्र करेंगे। तो पहला है Indira Gandhi thermal power plant, ठीक है। इसके बारे में और क्या क्वेश्चन बन सकता है भाई, इसको दूसरा, ठीक है ना, इसको दूसरा नाम भी दिया गया, या तो डायरेक्ट आपसे पूछ ले Indira Gandhi thermal power plant कहाँ पे है, या फिर पूछ सकता आपसे अरावली सुपर तापीय विद्युत परियोजना, क्योंकि अरावली ये जो झज्जर है, ठीक है ना, जो अरावली की पहाड़ियाँ ये उस तरफ है, ठीक है ना, तो ये कहाँ पर है, झाड़ली झज्जर में, ठीक है ना। इन दोनों में से कोई सा नाम होता है, ये दोनों एक ही है, झाड़ली झज्जर में है। अब पूछ सकता भाई इसकी स्थापना कब हुई, इसकी स्थापना भाई 2010 में हुई थी। कब हुई थी? 2010 में। इसकी कैपेसिटी कितनी है, क्षमता कितनी है भाई, इसकी 1500 मेगावाट की है, यानी 1500 मेगावाट ये बिजली बनाता है। आगे ये भी बताऊंगा कि एक मे, ए, एक मेगावाट में कितने किलोवाट है, कितने वाट होते हैं, क्योंकि ये नॉलेज भी आपको पता होना चाहिए। ये लास्ट अंत तक देखना वीडियो। तो अब इसकी यूनिट कितनी, तीन है। आगे है भाई इसको दो कंपनियां चला रही है, मेन क्वेश्चन यहाँ पर भी बनता है भाई, इसको दो कंपनियां चला रही है, एक तो आपका H P G C L और एक आपका I P G C L. H P G C L की मैंने ऊपर फुल फॉर्म बता दी है। I P G C L क्या होता है, आई से क्या होगा इंद्रप्रस्थ, आई से इंद्रप्रस्थ, पी से पावर जनरेशन कॉरपोरेशन लिमिटेड, यानी आई से क्या होगा इंद्रप्रस्थ, ध्यान रखना। अब दूसरे नंबर पर आता है Mahatma Gandhi thermal power plant. क्या आता है महात्मा गांधी, वो इंदिरा गांधी, अब Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi thermal power plant, इसकी स्थापना कब हुई थी? 19 जुलाई 2012 को हुई थी। कहाँ पर हुई थी भाई? खानपुर झज्जर, ठीक है ना, खानपुर झज्जर। इसकी अक्षमता कितनी है भाई? 1320 मेगावाट है। कितनी है? 1320 मेगावाट है। और खानपुर से याद रखना है, खानपुर आपका कहाँ पर पड़ता है? सोनपत, जहाँ पर आपका पीजीआई है भगत फूल सिंह, ठीक है ना, उस पर भी क्वेश्चन आता है, भगत फूल सिंह पीजीआई कहाँ पर है, या फिर महिला विश्वविद्यालय पूछ सकता है आपसे, वो कहाँ पर? खानपुर, वो सोनपत में पड़ता है। अब बात करते आगे तीसरे नंबर पर Rajiv Gandhi thermal power plant, ठीक है ना, Rajiv Gandhi thermal power plant ये कहाँ पर भाई? आपका खेदड़ में है, और खेदड़ कहाँ पर पड़ता है? हिसार में है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 19 मई 2007 को। इसकी स्थापना कब हुई थी? 19 मई 2007 को इसकी स्थापना कर दी गई थी। लेकिन इसको शुरू कब किया गया? 24 अगस्त 2010 को, यानी 2007 में तो बन के तैयार हो गया, लेकिन शुरू कब किया? 3 साल बाद इसकी जो पावर है वो सप्लाई होने लगी। इसकी क्षमता कितनी है भाई? 600 मेगावाट है, 600 600 के यानी कि 2 यूनिट है, ठीक है, 600 600 की क्या है? 2 यूनिट है। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है भाई, ठीक है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये बनता है भाई। इसके लिए जो कोयला है वो कहाँ से आता है? वो आता है उड़ीसा से, ठीक है ना, उड़ीसा में महानदी, ठीक है ना, महानदी एक नदी है, महानदी के पास ये उड़ी यानी कि जो उड़ीसा में, उड़ीसा का जो क्षेत्र वहाँ पर पड़ता है, उड़ीसा से कोयला मंगाया जाता है स्पेशल, यानी कि पूछ सकता है Rajiv Gandhi thermal power plant के लिए कोयला कहाँ से लाया जाता है, तो वो उड़ीसा से लाया जाता है।
आगे है Deenbandhu Chhoturam, Deenbandhu Chhoturam thermal power plant, इसकी अक्षमता कितनी है भाई? 600 मेगावाट। कितनी है? 600 मेगावाट और 300-300 की दो यूनिट है, ठीक है ना, 300-300 की दो यूनिट है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 14 अप्रैल 2008 में की गई थी और कहाँ पर है? यमुनानगर में। अब इसके लिए भी पूछा जाएगा भी इसका जो कोयला वो कहाँ से लिया गया? इसका लिया गया भी एक कंपनी है central coal field, central coal field एक कंपनी है, उसकी यानी इसकी जो कोयले की पूर्ति है वो करती है। और यह किस कंपनी द्वारा बनाया गया है? ये ऐसा यानी कि एक प्राइवेट है जो कि रिलायंस कंपनी द्वारा स्थापित किया गया था। आगे है सबसे ज़्यादा जो जानकारी मिलेगी आपको पानीपत थर्मल पावर प्लांट में मिलेगी, ठीक है ना, क्योंकि इसकी जो यूनिट है काफ़ी ध्वस्त करती है, जो कूलिंग पैड जिसको बोलते हैं, जो टावर खड़े होते हैं, ठीक है ना, आपने देखे होंगे थर्मल पावर प्लांट, पता ही उनसे चलता है कि ये थर्मल पावर प्लांट है, जो टावर है तो उनको घेर दिया गया था, वो अब उनकी भी जानकारी बताऊंगा। पानीपत थर्मल पावर प्लांट ये कहाँ पर है भाई? या तो आपसे ऑप्शन में आसन मिलेगा या फिर मिलेगा खुकराना, ठीक है, या तो आसन या फिर क्या मिलेगा आपको? खुखराना, खुखराना, ठीक है ना। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनासी में की गई थी। और इसकी जो कैपेसिटी है यानी कितनी पैदावार है, ये है तेरह सौ सतासठ पॉइंट आठ जीरो। इसकी भाई कुल आठ यूनिट थी, जिसमें से चार यूनिट तो एक सौ दस दस की है, दो यूनिट दो सौ दस मेगावाट की है और दो यूनिट ढाई सौ ढाई सौ की है। यानी जो चार यूनिट है ये एक सौ दस मेगावाट की है, दो यूनिट दो सौ दस मेगावाट की है और दो यूनिट ढाई सौ मेगावाट की है। अब इनमें से तीन जो ध्वस्त कर दी वो आगे बताऊंगा। अब इस पे एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और बनता है कि जो पानीपत थर्मल पावर प्लांट है इसका दूसरा नाम क्या है? यानी कि आपसे पानीपत थर्मल पावर प्लांट न पूछ के आपसे क्या पूछ सकता है? ताऊ देवीलाल, इंपॉर्टेंट है भाई, ताऊ देवीलाल थर्मल पावर प्लांट कहाँ पे है? तो ताऊ देवीलाल थर्मल पावर प्लांट कहाँ पे है? ये पानीपत वाला ही है भाई, ठीक है ना। इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बन सकता है भाई, इसका जो उद्घाटन है वो किसने किया था? इसका उद्घाटन तत्कालीन, तत्कालीन का मतलब उस समय, उस समय जो राष्ट्रपति था कौन था? नीलम संजीव रेड्डी। यानी पानीपत के जो थर्मल पावर प्लांट है उसका एक उद्घाटन, उसका उद्घाटन किसने किया? नीलम संजीव रेड्डी ने किया था, जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे। अब देखो ये कुछ बात अलग से मैंने लेकर आया हूँ।
भाई 2015 में एक रिपोर्ट जारी की गई, ठीक है ना, 2015 में एक रिपोर्ट जारी की गई, उसमें देखा गया कि इसकी जो चार यूनिट है ये लगभग 40 साल पुरानी हो चुकी थी। 40 साल पुरानी होगी तो ये इनकी जो तकनीक है वो पुरानी मानी गई, ठीक है ना। एक ब्यौरा लिया गया भाई ये जो चार चार यूनिट है ये अब नहीं चलेंगे, तो उनको घेरने का तोड़ने का फैसला लिया गया। एक तो तभी घेर दी 2015 में, तीन कूलिंग पैड जो है इसकी 2019 में घेरी गई। अब ये क्यों बता रहा हूँ मैं, इसके लिए भी आगे जो एच एस एस सी है, सी टी का एग्ज़ाम जो है थोड़ा आपका हार्ड बनाएगी, क्योंकि स्टूडेंट ज़्यादा है तो उनकी कट ऑफ कम करने के लिए तो वो थोड़ा गहराई में जा सकती है। तो देखो अब उस गहराई को जाते हुए मैंने क्वेश्चन मतलब टॉपिक तैयार किया, सॉरी पॉइंट तैयार किया। इनको ध्वस्त करने का कार्य किसको दिया गया? एक जयपुर की कंपनी अभी एडवांस कोरिटेक, ठीक है ना। आपसे पूछ सकता है कि पानीपत थर्मल पावर प्लांट की जो कूलिंग पैड है उसको घेरने का काम किसको सौंपा गया था, तो ये जयपुर की एक कंपनी एडवांस कोरिटेक, ठीक है, इसने। और ये भी पूछ सकता है कि इसमें कितने सदस्य यानी कितने इंजीनियर आए थे, तो इसमें भी बारह इंजीनियर आए थे। और उन बारह इंजीनियरों का जो एक्सपर्ट मेन यानी दिमाग तो किसी एक का चलेगा, तो वो कौन था एक्सपर्ट? आनंद शर्मा। कौन था भाई? आनंद शर्मा था। अब आगे ये थोड़ी नॉलेज के लिए शायद ये तो ना पूछा जाए आपसे, लेकिन वैसे बता देता हूँ। इन यूनिट को तोड़ने के लिए साढ़े छः सौ किलोग्राम डायनामाइट का प्रयोग किया गया था, ठीक है ना। कितना? साढ़े छः सौ किलोग्राम डायनामाइट का प्रयोग किया गया था। और इन तीन कूलिंग पैडों को घेरने में कितना खर्च लग गया था सरकार का? पचास लाख रुपए। मतलब एक किस्म का पचास लाख रुपए में ठेका दे दिया भाई ये तीन कूलिंग पैड है ये घेरनी है। अब आगे देखो भाई, ये तो थे आपके कोयले पर आधारित। अब है गैर पारंपरिक ऊर्जा पर आधारित थर्मल पावर प्लांट, मतलब जिनका कोयले से रिलेटेड ना हो, यानी कोयले से अलग कोई भी जल से हो, गोबर से हो, पराली से हो, किसी से भी हो, तो वो उनका अलग अलग करेंगे। तो जैसे यहाँ पर मैंने बताया न्यूक्लियर एनर्जी यानी जो परमाणु पर आधारित है, वाइंड एनर्जी यानी जो पवन पर आधारित है, बायोगैस एनर्जी यानी कि जो बायोगैस पर आधारित है, सोलर सौर ऊर्जा पर आधारित। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन बनेंगे पॉइंट। तो हम पहला करेंगे परमाणु पर आधारित, और हरियाणा का पहला परमाणु पर आधारित थर्मल पावर प्लांट कौन सा है? गोरखपुर में है, फतेहाबाद, यानी गोरखपुर में है। और ये गोरखपुर कहाँ पर है? फतेहाबाद में है। या तो गोरखपुर मिलेगा या फिर कुमारिया मिलेगा या फिर काजलेड़ी, यानी कि गोरखपुर, कुमारिया और काजलेड़ी, इन तीन गांवों की जगह यानी इन की जगह पर ये बनाया गया थर्मल पावर प्लांट। लेकिन सबसे ज़्यादा जो जगह वो गोरखपुर की ली गई, इसलिए ज़्यादातर गोरखपुर बोला जाता है।
अब आपसे पूछेंगे भाई इसकी स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना हुई 13 जनवरी 2014 में हुई थी। ये 2800 मेगावाट का है और 2800 मेगावाट होने की वजह से ये हरियाणा का पहले नंबर पर है, यानी सबसे ज़्यादा अक्षमता वाला। सबसे ज़्यादा अक्षमता किसकी है? 2800 मेगावाट, यानी कि गोरखपुर वाले की। और इसकी भाई चार यूनिट है, सात सौ सात सौ यूनिट की, ठीक है। चलिए आगे करते हैं। अब है पवन ऊर्जा पर आधारित। पवन ऊर्जा पर आधारित मतलब जो पवन चक्की जिसको बोलते हैं, ठीक है, उस पर। तो पवन ऊर्जा पर आधारित है भाई पहले मोरनी हिल्स, ठीक है, मोरनी हिल्स में है चाकड़ी गांव, पूरा नाम है चाकड़ी रामसर गांव, और ये पंचकुला में पड़ता है। दूसरी है अरावली हिल्स में, यानी गुरुग्राम में है। यानी एक तो मोरनी हिल्स में आपकी, क्योंकि पवन ऊर्जा वहीं पर लगाए जाएंगे जहाँ पर पहाड़ी एरिया हो। और ये कहाँ कहाँ पर है? एक तो मोरनी हिल्स में है और एक अरावली में है। अरावली हिल्स में गुरुग्राम में है, मोरनी हिल्स में चाकड़ी रामसर गांव में है, ठीक है। अब इनसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये तो और वीडियो में मिल जाएगा, लेकिन इनसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये है कि इनको लगाने में किस देश की सहायता ली थी, ठीक है ना। तो हॉलैंड देश की सहायता से ये दोनों पवन ऊर्जा यानी पवन चक्की लगाने का काम किया गया था। अब बात करते हैं बायोगैस। बायोगैस ये भी इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है ना। बायोगैस यानी कि जो गोबर से बनाई जाने वाली है बायोगैस पावर प्लांट, ये कहाँ पर भाई? जींद में। प्रॉपर जगह पूछ ले भाई जींद में कहाँ पर है, तो ये मोरखी गांव में है, जींद का मोरखी गांव है। और ये कितनी मेगावाट तैयार करेगा बिजली? ये भाई 1.2 मेगावाट अक्षमता, ये 1.2 मेगावाट अक्षमता का, यानी इतनी इसकी कैपेसिटी है। और ये हर साल 85 लाख यूनिट तैयार करेगा। अब इससे इम्पोर्टेंट भाई, इसको बनाने में, ठीक है ना, 14 करोड़ रुपए की लागत लगी थी। कितनी? 14 करोड़ रुपए के खर्च से ये तैयार हुआ था। आगे है, आगे है भाई गैस पर आधारित, ठीक है ना, गैस पर आधारित थर्मल पावर प्लांट। गैस पर आधारित कौन कौन से है भाई? देखो ये है एक तो, यानी कि मेन आपका किस क्या क्वेश्चन बनेगा भाई, कहाँ पर है ये? फरीदाबाद में, ठीक है ना। अब फरीदाबाद में पूछ सकता भी गांव कौन सा? मुंजेड़ी, ठीक है ना, मुंजेड़ी। कितनी क्षमता का है? 1500 मेगावाट का है। और किस कंपनी द्वारा लगाया गया था ये? NTPC thermal, sorry NTPC company द्वारा लगाया गया था। एक एनटीपीसी आपका रेलवे में आता है, ये NTPC national thermal power corporation है, ठीक है ना। इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है कई बार, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, इस कंपनी द्वारा ये लगाया गया था, गैस पर आधारित।
ठीक है। अब पूछ सकता भी जो गैस सोर्स है, यानी कि जो गैस है वो कहाँ से आती है, तो वो H B G sorry H B J pipeline द्वारा आती है। अब ये भी पूछा जाता है, भी पूछा जाएगा आपसे भाई इसकी फाइनेंसिंग यानी कि इसको जब ये लगाया गया था किसने रुपए दिए थे, इन्वेस्टमेंट किसने किया था, तो आई सी एफ, ठीक है ना, किसने, आई सी एफ, ये किसकी है भाई, जापान का प्रोडक्ट, प्रोजेक्ट है, उसने लगाए थे। कितने, एक ग्यारह सौ तिरसठ पॉइंट छः जीरो करोड़ रुपए, यानी इतने से ही, इतने रुपए में ये तैयार हुआ था। आगे है सौर ऊर्जा पर, वो गैस पर था, ये सौर ऊर्जा, ये जो सोलर प्लांट लगे हुए हैं आजकल, तो सौर ऊर्जा पर आधारित पावर प्लांट कहाँ पर स्टार्ट किए थे भाई, पहला लगाया था बुद्ध कला और गुरुग्राम में। बुद्ध कला कहाँ पर पड़ता है, यमुनानगर में, और गुरुग्राम में प्रॉपर गुरुग्राम में लगाया गया था। अब उससे इंपॉर्टेंट बात आती है ये वाली, ये गुरुग्राम में आईएससी संगठन। अब ये आई ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि सौर ऊर्जा जो बनाई गई थी, यानी कि जो गुरुग्राम में लगाया गया था सौर ऊर्जा प्लांट, वो इस संगठन द्वारा लगाया गया था, आईएससी द्वारा, ठीक है ना, आईएससी। तो इसका जो मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, गुरुग्राम में है। लेकिन ये जो कंपनी है संगठन है कहाँ का, ये पेरिस का भाई, ठीक है ना। इसकी स्थापना 2015 में, कोई क्वेश्चन पूछ ले, आईएसए संगठन जो सोलर पावर प्लांट का है उसका, उसकी स्थापना कब हुई 2015 में, कहाँ पर हुई, पेरिस में। लेकिन इसका संगठन अपने भारत में और ऊपर इससे बड़ी बात की अपने हरियाणा के गुरुग्राम में है, ठीक है। अच्छा, एक पूछ सकता आपसे, सौर ऊर्जा विद्युत केंद्र कहाँ पे है? सौर ऊर्जा विद्युत केंद्र ये नांधा गांव में, कौन सा है, नांधा। और ये नांधा कहाँ पर पड़ता है, ये भिवानी में भाई, कहाँ पर है, भिवानी में। ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। आगे है अभी जल पर आधारित, ठीक है ना, जल पर आधारित थर्मल पावर प्लांट दो हैं, एक तो है सोनीपत में और एक है भाई यमुनानगर। और यमुनानगर में कहाँ पर है, दादूपुर। यमुनानगर में कहाँ पर है, दादूपुर। जो सोनीपत है इसकी अक्षमता कितनी है, 300 मेगावाट की है और ये उन्नीस सौ निन्यानवे में बनाया गया था, ठीक है ना। सोनीपत में कहाँ पर है, ककरोई नाम का एक गांव है भाई, वहाँ पर है, ठीक है, ककरोई, और उसी के नाम से ही बना दिया गया। आगे पश्चिमी यमुना नहर जल विद्युत परियोजना, ये यमुनानगर में दादूपुर गांव के पास है, वहाँ पर बनाया गया। इसकी अक्षमता कितनी है, 1600 मेगावाट है। और इन दोनों में पानी कहाँ से आता है, इन दोनों में पानी भी पश्चिमी यमुना नहर से ही आता है। चलिए आगे करते हैं।
अब आगे मैं लेकर आया हूँ पराली पर आधारित, क्योंकि एक ये भी पूछा जाता है भाई पराली पर आधारित पावर प्लांट, क्योंकि जो पराली है उसको लोग जलाते थे, अब उसका भी काम क्या है, एक अच्छे उसमें करने लगे, उससे क्या बनाने लगे, बिजली बनाने लगे। तो एक क्वेश्चन आएगा हरियाणा में कि पराली पर आधारित पावर प्लांट हरियाणा में कहाँ पर है, तो कहाँ पर बनाया जा रहा है, वो करनाल में, ठीक, कहाँ पर है, करनाल में। अब कुछ नौ दस क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भाई, ये भी का एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उठाए हैं। तो जैसे पहला क्वेश्चन है, हरियाणा प्रदेश में किस योजना के तहत उपभोक्ताओं को होम सोलर सिस्टम प्रदान किए जा रहे हैं? तो किस योजना के तहत? मनोहर ज्योति योजना, इंपॉर्टेंट है भाई, मनोहर ज्योति योजना। आगे है हरियाणा ग्रामीण शत प्रतिशत विद्युतीकरण किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है उनतीस नवंबर। अब उनतीस नवंबर को ही क्यों चुना? इस वीडियो में स्टार्टिंग में मैंने बताया था उनतीस नवंबर का, वो दोबारा आप देख सकते हो उनतीस नवंबर ही क्यों, फिर भी बता देता हूँ। उनतीस नवंबर उन्नीस सौ सत्तर को, उनतीस नवंबर उन्नीस सौ सत्तर को चौधरी बंसीलाल जी का सपना पूरा हो गया था बिजली लाने का। फिर है आगे, कौन सा राज्य है, ठीक है ना, कौन सा राज्य स्मार्ट मीटर और स्मार्ट ग्रिड की स्कीम लागू करने वाला पहला राज्य बना? ये कौन सा अपना हरियाणा। अगला है पवन पर आधारित विद्युत परियोजना किस देश की सहायता से लगाई गई है? हॉलैंड से। ये ऊपर क्वेश्चन, ये ऊपर मैंने पॉइंट भी बता दिया और ये क्वेश्चन भी है, किस देश की? हॉलैंड देश की सहायता से बनाया गया। आगे है हरिय सॉरी बिजली निगम हरियाणा में प्रदेश के किस जिले में बिजली रथ को रवाना किया था? यानी जो हरियाणा में बिजली निगम ने एक रथ तैयार किया था, वो रथ तैयार क्यों किया गया था पहले उसके बारे में बता देता हूँ। भाई जो युवा है ये इनको एक संदेश देना था कि प्रकृति से प्रेम करना है। तो ये कहाँ से शुरू किया गया था? गन्नौर। अगर गन्नौर ऑप्शन में ना हो तो गन्नौर किस में आता है? सोनीपत में आता है भाई। किस में आता है? सोनीपत में। इसकी शुरुआत कब की गई थी? चौदह फरवरी 2020 में ये रथ निकाला गया था, चौदह फरवरी 2020 में। और ये एक हफ्ते में शायद तीन दिन चलता है, तीन दिन। आगे है हरियाणा सरकार किस महान हस्ती के नाम पर सौर ऊर्जा पुरस्कार देती है? तो ये किस नाम, किसके नाम से देती है? कल्पना चावला के नाम से देती है भाई, ठीक है ना। कल्पना चावला जो हमारी हरियाणा की बेटी है जो अंतरिक्ष में गई थी, ठीक उसी के नाम से देने लगे। आगे हरियाणा में बिजली पंचायतें किस जिले से शुरू की गई है? हरियाणा में बिजली पंचायतें हिसार से शुरू की गई है भाई। और ये काम किसने किया? जो वर्तमान में हरियाणा के बिजली मंत्री है चौधरी रणजीत सिंह चौटाला, ठीक है ना। कौन है? रणजीत सिंह चौटाला। और इन्होंने ये पंचायत कब स्टार्ट की? 5 जनवरी 2020 से। ये भी आ सकता है 5 जनवरी 2020 से जो बिजली पंचायत है वो शुरू की गई। कहाँ से की गई? वो हिसार से की गई। अब अगला क्वेश्चन है बिजली संबंधी टोल फ्री नंबर। बिजली संबंधी टोल फ्री नंबर क्या है? जैसे पुलिस का होता है, एंबुलेंस का होता है, ऐसे बिजली संबंधी भी टोल फ्री नंबर होता है 1912, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हरियाणा के बिजली मंत्री रणजीत सिंह चौटाला कहाँ से विधायक है भाई? ठीक है ना, ये कहाँ से विधायक है? रानिया से। एक और इसकी खास बात है भाई, जो जो मुख्यमंत्री यानी मनोहर लाल जी का मंत्रिमंडल है उसमें ये अकेले रणजीत सिंह चौटाला एक ऐस, अकेले ऐसे है जो निर्दलीय जा निर्दलीय है, यानी कि जितना भी उनका मंत्रिमंडल है उसमें निर्दलीय सिर्फ ये अकेला है, ठीक है ना। अगला है मैं जो क्वेश्चन है ये यहाँ पर यहाँ पर लिखना था ये, सॉरी, एक मेगावाट, ठीक है ना, यहाँ पर ये जीरो नहीं आएगी, वैसे क्वेश्चन नंबर दस में आ गया। ये मैं पूछना चाहता हूँ कि एक मेगावाट कितने किलोवाट के बराबर होता है? तो ये कितने के बराबर होता है भाई? एक हज़ार, यानी कि एक मेगावाट कितने किलोवाट के बराबर होता है? एक हज़ार। अगर आपसे पूछ ले कि एक मेगावाट में कितने वाट होते हैं, जैसे हमारे जो एलईडी बल्ब होते हैं या फिर वो दूसरे लाइट होते हैं, कोई सौ वाट का होता है, कोई दो सौ वाट का, वो वाट होते हैं, लेकिन ये क्या है? किलो वाट है, ठीक है ना, ये क्या है? किलो वाट है। जो आपका मीटर वगैरह लगते हैं वो किलो वाट के हिसाब से लगते हैं, भाई दो किलो का है, दो, तीन किलो का, यानी जो लोड है उसके हिसाब से। अब आगे है हरियाणा में, ये लास्ट क्वेश्चन ही आपके लिए है, हरियाणा में सर्वप्रथम बिजली कब और कहाँ पर आई थी, ये आपने बताना है, कमेंट करना है, कमेंट में करना है कि कब और कहाँ पर, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।